Hey friends, welcome back to my channel cooking passion with Anshu. आपने अप्पे काफ़ी खाए होंगे, सिंपल तरीके से हेल्दी अप्पे होते हैं। आज मैं अप्पे को कुछ नई तरीके से बनाना बताऊंगी आपको। इसमें मैंने अप्पे को मंचूरियन टाइप से बनाया है, तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें। तो चलो तो चलो अप्पे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने दो कप सूजी लिया है, हमें दो कप सूजी लेना है और उसमें उसकी हाफ क्वांटिटी क्वालिटी का दही ऐड करना है। उसके बाद उसमें थोड़ा सा नमक ऐड करके और थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करना है हमें और मिक्स करना है अच्छे से। उसके बाद इसमें हमें राई का तड़का देना है, थोड़े से तेल में राई डाल के और हरा धनिया डालना है और उसे फिर से अच्छे से फेंटना है और मिक्स करना है। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं, राई पूरी सूजी में मिक्स हो जाए। उसके बाद इसे हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देना है। उसके बाद इसमें हमें एक पैकेट ईनो का डालना है और थोड़ा सा पानी डाल के उसे फिर से मिक्स करना है। हमारा जो बैटर है अप्पे का वो तैयार है। अब अप्पे पैन में हमें पहले तो एक ब्रश से पूरे में oil लगा लेना है। उसके बाद चम्मच की हेल्प से अप्पे के बैटर को सभी उसमें डालना है, सभी अप्पे स्टैंड में डालना है। पूरा स्टैंड भर देंगे, अप्पे का पूरा स्टैंड भर गया। अब इसे हम गैस पर रख के दस से पंद्रह मिनट के लिए हल्की आंच पर पकाएंगे। उसके बाद पाँच सात मिनट बाद हमें देखना है कि दूसरी साइड में और लगा के अप्पे को पलटना है। जो बीच वाले एरिया होता है उसमें अप्पे जल्दी से पक जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा आग मतलब गैस लगती है इसलिए। उसके बाद हमें सारे अप्पों को पलट देना है और अप्पे बन के तैयार हो जाएंगे। एक साइड में हमें कुछ सब्जियां काट लेनी है, जैसे शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च को कट कर लेना है। और फिर एक कढ़ाई में हमें oil डालना है और oil डालने के बाद उसमें प्याज और हरी मिर्ची डालनी है और उसे भूनना है। आप अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। उसके बाद टमाटर और शिमला मिर्च को डालना है और उन्हें भी अच्छे से पकाना है। सौटे होने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इसके बाद मैंने कुछ चटनी डाली है, जैसे Schezwan chutney, green chilli chutney, red chilli sauce, ये सारी सॉसेस डाल देनी है हमें। थोड़ा सा vinegar डालना है और थोड़ा सा soya sauce डालना है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। और ये मैंने मंचूरियन, जो मंचूरियन आता है मंचूरियन पाउडर, उसको मंचूरियन मसाला उसको डालना है। और फिर सभी चीज़ों को पका के अच्छे से फिर उसमें अप्पे डाल देने हैं और मिक्स करना है। ये मंचूरियन टाइप अप्पे रेडी हैं और ऊपर से इसे हरा धनिया प्यार से गार्निश कर सकते हैं। अगर ये आपको मेरी video पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।